Hello friends, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कैसे यूपीआई के अलावा आप जो हैं अपने ZERODHA account में जो फंड है वो ट्रांसफर कर सकते हैं through IMPS, NEFT, RTGS transfer. Okay, तो मैं इसका आपको बता दूं इसमें क्या करना है आपको। अगर आप इक्विटी, एफ एंड ओ और जो करेंसी है, ठीक है, इसका अगर अगर आप अकाउंट होल्ड करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसका आप स्नैपशॉट भी ले सकते हैं। यहाँ पर जो है वो ZERODHA की बैंक डिटेल अवेलेबल है, जैसे कि HDFC bank, नाम है ZERODHA ब्रोकरेज ब्रोकिंग लिमिटेड, ठीक है, उसका जो अकाउंट नंबर है ZERNSC और ये करंट अकाउंट है, ठीक है, और उसका जो ब्रांच है वो ये सेंटा क्रूज मुंबई आ गया और ये IFSC code है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं कि जैसे मैंने उस पर क्लिक किया तो यहाँ पर अकाउंट नंबर भी उसने पूरा दे दिया है कंप्लीट। तो आप क्या करेंगे, ये वाली पूरी डिटेल जो है वो आप अपने अकाउंट पे ही जो होता है उसमें आप ऐड ऑन कर लेंगे। जैसे कि जनरली आप किसी को भी अगर आपको पैसे ट्रांसफर करने होते हैं तो आप उसका जो अकाउंट डिटेल होती है उसको पहले अपने बैंक अकाउंट में ऐड करते हैं ना, तभी उसको पैसे ट्रांसफर करते हैं। तो आप अपने रजिस्टर्ड बैंक अकाउंट में जो कि आपका ZERODHA से लिंक्ड है उसमें आप ये वाला जो है, ये जो बैंकिंग डिटेल दी हुई है इसको आप बैंक को ऐड कर लीजिए और उसके बाद जब भी आप इस अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करेंगे तो वो सीधे के सीधे आपके ZERODHA के अकाउंट में वो डिपॉजिट होंगे, ठीक है। बहुत स्मूथ प्रोसेस है, बहुत अच्छा प्रोसेस है, बहुत इजी प्रोसेस है, ठीक है। इससे रिलेटेड अगर आपका कोई भी डाउट हो तो मेरे को आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। I would be really happy to clarify that doubt. Thanks for watching this video. Bye.